तो वेलकम माय चैनल. जैसा कि आप लोगों को पता है कि 2022 में जो vaccancy आई थी, जिसमें आपकी एक MSW cook की पोस्ट भी थी, ठीक है। तो आज उसी के सिलेबस के बारे में बात करेंगे कि उसका क्या सिलेबस रहेगा और तैयारी कैसे करें। मेरे चैनल के माध्यम से आप लोगों को पूरा सहयोग मिलेगा और आप लोग अपनी तैयारी को अति उत्तम बना सकते हैं, ठीक है। पहली बात करेंगे हम लोग कि रिटन एग्ज़ाम में सिलेबस क्या रहता है कुक के लिए, ठीक है। देख लेते हैं। ये जो vaccancy थी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ग्रिप के लिए थी, MSW cook, ठीक है। पे स्केल वन के थ्रू के अकॉर्डिंग होता है इसका, अठारह हज़ार पे स्केल रहेगा इसका। और सिलेबस देख लेते हैं अब। Syllabus syllabus for written examination and practice practice skill test, okay. Total post जो थी आपकी 133 हो गई थी, जो कि पहले 82 थी, जिसे इंक्रीज करके 133 कर दिया गया है, ओके। देख लेते हैं। मल्टी स्किल वर्कर रसोईया, जिसे हम कुक बोलते हैं, आप लोगों को दोनों भाषाओं में, आप हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में आप लोगों के लिए सिलेबस तैयार किया गया है। जो भाई इंग्लिश मीडियम के हैं वो इंग्लिश मीडियम में समझ लें, जो हिंदी मीडियम के हैं वो हिंदी मीडियम को समझ लें, ठीक है। ये पॉइंट दे रखा है कि भारतीय, साउथ इंडियन यानी दक्षिण भारतीय, मुगलई, हैदराबादी, चीनी और महाद्वीपीय व्यंजन तैयार करने के प्रत्येक के सामने उल्लेख उल्लेखित मात्रा के साथ प्रक्रिया और विभिन्न प्रकार की सामग्री तैयार करना, ठीक है। ये आपके सिलेबस का है कि आप लोगों को जैसे साउथ इंडियन फूड है, चाइनीज़ फूड है, मुगलई फूड है और हैदराबादी फूड है, इनकी रेसिपी पता होनी चाहिए विद क्वांटिटी कि किस चीज़ में कितनी क्वांटिटी चाहिए, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट पर बात करेंगे शाकाहारी व्यंजन, यानी कि शुद्ध शाकाहारी भोजन कैसे बनाते हैं वो। फिर दूसरा पॉइंट है आपका मांसाहारी यानी कि नॉन वेज, ओके। मांसाहारी जैसे आप लोग चिकन, फिश वगैरह, मटन वगैरह बनाते हैं, उसकी रेसिपी कैसे बनाते हैं, ओके। तीसरा पॉइंट है मीठा पकवान यानी कि स्वीट्स, ठीक है।
चौथा पॉइंट दे रखा है आपके सिलेबस में, भोजन का संरक्षण। ओके, भोजन का संरक्षण यानी कि हम भोजन को कैसे सुरक्षित रख सकते हैं, कितने टाइम तक यूजेबल होता है खाना रखने के बाद, ठीक है। ये सब हम लोगों को पता होना चाहिए इस टेस्ट के लिए, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देख लेंगे, बर्तनों की धुलाई सफाई, ठीक है। और नेक्स्ट पॉइंट आपका रहेगा सामान्य ज्ञान, ओके, यानी कि जीके। ये आपका रहेगा सिलेबस रिटन एग्जाम के लिए, ठीक है। जो भाई मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले वो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। ओके, देख लेते हैं जिन जो भाई इंग्लिश में देखना चाहेंगे उनके लिए इंग्लिश में है, जैसा कि दिए दे रखा है यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे कि multi skill worker cook preparation of procedure and different types of ingredients use with the quantity mention against each for preparation of Indian, South Indian, Mughlai, Hyderabadi, Chinese and continental dish. Okay, फिर पॉइंट दे रखा है आपको veg dishes, non veg dishes और स्वीट डिशेज, ठीक है। फिर दे रखा है preservation of food, C point दे रखा है washing and cleaning of utensil, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट दे रखा है आपका जनरल नॉलेज। ओके, अब देख लेते हैं प्रैक्टिकल टेस्ट में क्या होता है, ठीक है। प्रैक्टि-, प्रैक्टिकल टेस्ट का सिलेबस क्या रहेगा, ठीक है, उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। देख लेते हैं। पहला पॉइंट आपका दे रखा है कि प्रैक्टिक, प्रैक्टिकल टेस्ट में आप लोगों को क्या करवाना, करवाएंगे वो लोग। पहले तो आप लोगों को सब्जियों को काटना आना चाहिए कि कौन सी सब्जी किस तरह से काटते हैं, ठीक है। ये भी आपको प्रैक्ट-, स्किल टेस्ट में करवा सकते हैं वो लोग। मसालों, मसालों की पहचान करवा सकते हैं, कौन सा मसाला है आप लोगों को दिखा के पूछ सकते हैं, ठीक है। मसाले को सूंघने की अनुमति नहीं होती है, आप टच करके बता सकते हैं, ठीक है। और तीसरा पॉइंट है बर्तनों की सफाई कैसे करें, साफ सफाई कैसे रखें बर्तनों की, ठीक है। चौथा पॉइंट है कार्यस्थल की सफाई का ज्ञान, ठीक है। जिस स्थान पे आपका रसोई है उस रसोई की साफ सफाई किस तरह से मेंटेन करेंगे, इन सभी पॉइंटों को आपको ध्यान में रखना है।
और इसमें है फिनिशिंग, गार्निश, डेकोरेशन, सौंदर्यीकरण और भोजन का स्वाद, ठीक है। लास्ट पॉइंट आपका बचता है जो कि आपको डिशेस तैयार करने के बाद जब आप सर्वे सर्व सर्व करोगे तो किस तरह से उसे फिनिशिंग करोगे, यानी कि कैसे डेकोरेट करोगे, उन्हें सजाते हैं, जैसे सैलेड वगैरह प्लेट में किस तरह से डेकोरेट करके रखते हैं, वो सब कुछ आना चाहिए, ठीक है। जो वही इंग्लिश में देखना चाहिए उस उन लोगों के लिए इंग्लिश में भी है, ठीक है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, chopping, cutting of vegetables, identification of spices, cleaning of utensil, knowledge of cleanness of working place, finishing, garnishing, decorating, beautif-, beautifications of flavouring of food, okay. इन सभी का हम लोगों को नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। और जैसा कि हम बता ही चुके, काफ़ी अच्छी पोस्ट है, काफ़ी बड़ी पोस्ट है, 133 पोस्ट है आप लोगों की। तो जो भाई मेरे चैनल पहली बार आए हैं तो मेरे इस पीडीएफ में मेरे चैनल की जो लिंक है उसके थ्रू से आप लोग मेरे चैनल पर पहुंच सकते हैं और मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। वीडियो को पूरा देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे भाइयों की मदद हो सके जिन लोगों ने कुक में फॉर्म अप्लाई किया है, ठीक है। और इन लोगों को जो लोग कुक की एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं वो लोग मेरे से जुड़ जाएं, क्योंकि उनके लिए मैं क्लास चालू करने वाला हूं, ठीक है। तो वीडियो को ज़रूर देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Jai hind.